दोस्तो बिहाद सरकार की तरब से नए रासन कार्ड आवेदन को लेकर एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है अपडेट यह है दोस्तो कि अब आप मात्र 30 दिन में ही अपना नए रासन कार्ड बनवा पाएंगे तो दोस्तो अगर आपका रासन कार्ड नहीं बना हुआ है और रासन कार्ड बन्वाना चाते हैं तो मातर आप जो सो 30 दिन में फिच में आपना नया रासन टार बन्वाना पाएंगे कर सकते हैं इसके लिए आपको ब्लॉग जाने के आप सकता नहीं है लेकिन दोस्तों यहां पर जो अपडेट आया अपडेट यह है कि मातर 30 दिन में ही नया रासन कार्ट बन जाएगा तो दोस्तों इसी गवारे में आपको पूरे जनकारी देने वाला हूं इस वीडियो में त सब्सक्राइब कर देना और इसी तरह जनकारी के लिए आप मारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए साथ में बेल आकन को और उन कर लीजिए दोस्तों जैसे का आप यहां पर देख पा रहे हैं यहां पर बताया जा रहा है कि 30 दिनों में बन जाएगा रासन कार्ड ऑनलाइन दोस्तों अब बिहार में 30 दिनों में नए रासन कार्ड बन जाएगा और इनका ऑनलाइन आविदन करने का जो प्रक्रिया है वो शुरू हो रखा है उनका दोस्ते के यहां पर एक अधिस सूचना जारी मार्च 2020 से अब तक बने 46.6 लाग नए रासन कार्ड तो दोस्तों बि यहां पर दोस्ते के बताए जारा है जैसे का आप यहां पर देख पा रहे हैं कि राज में नए रासन कार्ड बनना सुरू हो गया है बिहार राज में नए रासन कार्ड बनना सुरू हो गया है इसके लिए ऑनलाइन आविदन लिए जा रहे लेकिन इसके लिए ऑनलाइन चाहते हैं तो वीडियो के ऊपर यहां पे कोणिव में आपको जूसरोगए वीडियो का लिंग क्लिक करके वीडियो को देख के बहुत ही आसान तरी के से आप राशन कार्ड के लिए बिखाग ने अधिस सूचना जारी किया राज में मार्च दोजार बीस से फरवडी दोजार बीस तक बिखाग ने राशन कार्ट बने हैं तो आप सभी को मालम होगा कि मार्च दोजार बीस में लोगड़न लगे थे और उसी बीच जो अपरेल सब में जिवी काद इदी के द्वारा नया राशन कार्ट का आवेदन लिया गया था तो वही यहां पर बताए गया है जिससे अब पर देख पा रहा हैं यहां पर बताए गया दोस्तों यह देख सकते हैं कि सार्वधीक राशन काड अपरेल दोजार बीस से सितमबर दोजार बीस तक बनाए गए गये थे या कोवीड का दोर था या कोवीड का दोर था उस समय 2020 में जब दूसरे प्रांतों के लोग अपने घर बिहार वापस आये थे इस तरह राश्रिय खार सुरक्षा कारकरम के तथ लावाविंतित होने वाले कुल वास्तिविक परिवारों की संक्या 1.82 करोड से अधीक हो गई है लाववंति लोगों की संक्या 8.84 करोड है उनका दोस्ति के यहां पर और वी जनकाड़ी दिया गए जैसे कब यहां पर देख पारें कि विशेश ततिया है कि इन में से 7.15 करोड लोगों का अधार कार्ट का संग्रह हो चुका है से इस लोगों के अधार कार्ट उपलब्द कराने के प्रभावी नर्देश जारी हो चुके है अधिकार्यों सुत्रों के मताविक अक्टूबर दोजार बीच से फरवड़ी दोजार बाइस तक 11.13 लाक राशनकार्ट बनाए गया है तो यहां पर दूसरी के एक मताविक यानि कि एक अनुमान बता है कि अक्टूबर द 2020 से सितंबर 2020 तक में 30.38 लाक और उससे पहले मार्च 2020 तक में 11.99 लाक राशनकार्ट बनाए गये थे उनका दूसरी के और भी राशनकार्ट से जूरी जानकारी दिया गया जैसा आप यहां पर देख पार है कि राशनकार्ट बनवाने के प्रिकरिया हुई शुरू तो दोस् दोस्ते के यहां पर बताया है कि खाद एबं मोक्ता सनक्षन विभाग द्वारा नए राशनकार्ट बनवाने के लिए ओफ लाइन यानि कि आटिफियास कॉंटर्प से भी आवेधन देने का जो निर्देश है वो जो दिये गया है यानि कि कुछ दिनों के बाद आप आप भी राशनकार्ट के लिए आवेधन कर पाएंगे उलेखनिया है कि अभी राशनकार्ट उन्हीं जीलों में बनाये जा रहा है जहां MLC चुनाव हो चुके हैं से जीलों में आचार सहिता के बाद या प्रक्रिया शुरू की जाएगी बांकी जीला है दोस्तों उसमें से जील कर अगर आप राशनकार्ट के लिए आवेधन करना चाहते हैं तो जितना जल्दी हो सकते हैं उतना जल्दी आवेधन आप कर सकते हैं क्योंकि दूस्तों यहां पी जो अपडेट आया अपडेट यह है कि अगर आप राशनकार्ट के लिए अप्लाय करेंगे तो मातर आपका